अजमे डेरी में नैशनल डेरी डेवलोप्मेंट बोर्ड आनन द्वारा नवीन डेरी प्रोसेसिंग प्लान का शुक्रवार को भूमी पूजन किया गया दस लाख लिटर स्टोरिज के एक शमतावाले इस प्रोसेसिंग प्लान का शिरान नयाज मुख्यमंद्री वसंद्रा राचे नहीं किया था अजमेर ही नहीं राजस्तान के लिए अमील का पत्थर सावित होगा इसके बनाने से अजमेर के दुखत उत्पादकों को भी फायदा होगा अजमेरिय अद्दक्षरामचंद्र चौधरी ने कहा कि इस नए प्लान के लिए तेजगती से कारे किया जा रहा है उन्होंने कहा कि राजस्तान में श्वेद करांती के लिए यह मील का पत्थर सावित होगा इस प्लान में 24 घंटे में 10 लाख लिटर के प्रोड़क्ट्स बनेंगे वही इस प्लान के लिए सभी माबदन ध्यान में रखकर कारे किया जा रहा है परेवरन को ध्यान में रखकर कारे किया जाएगा उम्मिद है कि 2020 में इस प्लान के बने प्रोडक्ट्स बाजार में मिलने लगेंगे दो साल में यह प्लांट बन जाएगा प्रती दिन दस लाक लेटर दूद इस गेट में इंट्री होगी उधर और चोबीस घंटे के अंदर करीब करीब दस लाक लेटर के प्रोड़क्ट बनेंगे यह वाला जो है सीविल वर्क इसका जो है यह मुख्य प्लांट जो बन रहा है सीविल वर्क हमने 55 करोड में टेंडर दिया एंटीडीबी ने पारिक साब को और इनकी कंपनी भूँ दूसरा इसके बाद में जैसे सीविल वर्क होगा उसी के बीच में दूसरा काम जो सुरू होगा वlles होगा हुगा मशनरी पार्ट स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के रिए यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें